नमस्कार शात्रों, मैं डॉक्टर हिम्रता काटे, बड़ा से देशाई कोलेज पाटन आज हम बे भाग दोन के अंतरगत जो जीवनी अंश है धर्ती और धान इसका दूसरा भाग देख लेंगे पहले भाग में हमने पंडिय बेचन शर्मा उगरजी ने इस जीवनी में अपनी माग के प्रती उनकी भावना है उनके पिताजी के जो गुन है वह बताने का प्रयास किया है हमने यहां तक देखा था कि पंडिय बेचन शर्मा उग्रजी के पिताजी का दिहांत ख्षय रोग के कारण हो गया था और ख्षय रोग के लिए बक्री का दूद बहुत ही आवश्यक माना जाता है परन्तु उन्होंने अपने वैश्णो धर्म को छोड़ना उचित नहीं माना और उम्र के चलिसवे साल में उनका दिहांत हो गया तब पंडे बेचन शर्मा उग्रजी केवल दो साल चार मेने की रहे थे आगे जाकर उनके परिवार पर जो पत्तिया आई हैं वह बताने का प्रयास यहां किया है या अपने परिवार के माधिन से अपने परिवार के अनेक लोगों की गुनों को उन्हों नहीं हाँ बताने का प्रयास किया है उनके बडे भाई का नाम है उमाचरण जो 22 साल के रहे हैं मजले भाई का नाम है स्रीचरण और पिताजी के दिहान तक के बाद 22 साल में उनके बड़े भाई की शादी हो जाती है तब घर में भावी, बड़े भाई, छोटा मंजला भाई स्री चरन वह अपने भावी और भाई से लड़ जगड़ कर आयोध्या चले गए थे राम लिला में जुड़ गए थे वस्वह से बिलकुल क्रोधी नहीं थे, उमाचरन पर सारी जिमेदारिया थी परिवार में कमाने वाले अधिक कोई नहीं था बहिन के शादी हो चुकी थी, अतहा परिवार को आर्थिक विपनता का सामना करना पड़ा है उस वक्त बेचेंजी चार साल के रहे हैं, वह हमेशा रोग गरस्तर हेते थे और उनके रोग के लिए अईरुवेदी कुप चार किया जाता था, उन्हें भस्म खिलाया जाता था एक बात वह बताते ही कि उनकी मा किस प्रकार कुरोधी थी, और यह कुरोध उन्हें वहमस्य परमपरागत से मिला है कारण वह अपने आपको विश्वा मित्र के गोत्रवाले बताते हैं, और वह कुरोधी कौशिक विश्वा मित्र के गोत्रवाले होने के कारण ये क्रोध भवना उनकी परिवार के हर सदस्य में दिखाई देती है केवल मंजले भाई स्रीचरन क्रोधी नहीं थे उमाचरन, बैचेन, माँ, प्रसंगे के अनुसार उनमें क्रोधी दिखाई देता है लेकिन एक बात थी उनकी माँ को प्रोधी इसलिए आता था कि उनकी काकी उन्हें कोई संता नहीं थी कि वह एक ही लड़की थी इसलिए वह अपना सारा प्यार, छोटे बेटे बचेन, बेचेन पर उन्देल डालती उससे अधिक प्यार करती इसलिए ये बात देखकर उनकी मा अधीक क्रोधी होती थी लेकिन क्रोध करना ठीक नहीं है ये बताने का प्रयास पंडे ये बेचन शर्माजी ने इस जीवनी में किया है क्रोध चाहे पत्ती करे या पत्नी करे मा करे या बेटा करे या कोई भी करे क्रोध हमेशा पाक का ही धनी होता है क्योंकि क्रोध का असर जीवन पर हमेशा भुरा ही होता है और पांडे ये बेचे शर्माजी विश्वामित्र कौशिक क्रोधी कौशिक विश्वामित्र के गोत्रवा लेने क्रोधी होने के कारण उनके परिवार के अन्य लोग क्रोधी है मा के क्रोध का असर उन्हें भुगतना पड़ा भाही के क्रोध का असर उन्हें भुगतना पड़ा बेचन जी के क्रोध का असर उन्हें भुगतना पड़ा अथा क्रोध का असर ये पाप का मूल है वह इस प्रकार बताते हैं जेही बस जन अनुचित करही चरही विश्व प्रतिकूल, जिसके कारण केवल अनुचित ही होता है विश्व के कोई प्रतिकूल बात नहीं होती, अतहां बैचेंजी कहते हैं कि मैं अगर डायरी लिखता तो ठीक बाद नहीं होती, यह मेरा क्रोध बताएएए हमारे पास क्या है, समाज को हमें क्या देना है यह भात उस विएक्ति को ही समझ में आनी चाहिए बहुत संदेश, सुन्दर संदेश रहां उन्होंने अपने इस जीवनी के माथ्यम से दिया है और यह संदेश देने के लिए उन्होंने गोस्वा मी जी तुल सिदाज जी ने मिने पत्रीका में 400 साल पहले जो पंक्ती लिखी हे वो पंक्ती दिये अपनी जीओनी में उस पंक्ती में तुल सिराज जी ने कहा था मिने पत्रिका में किये सहित सनेह जे अग रुधय राखे चोरी संग बस किये सुभ सुनाये सकल लोग निहोरी अर्था परम प्रेम कुर्वक किये वे प्रचंड पापूं को तो रुधय की अंध कोट्री में छिपा रखना लेकिन किसी दूसरे के संग में होने की कारण भी कोई भला काम बन पड़ा हो तो उसका ढोल मुस्लूप पिटना यानि दूसरों के साथ अगर मिलकर कोई भला काम करते हैं तो उसका आप अधिक लोगों को बताने का प्रयास कीजिए अधिक लोगों को अपनी बात बता दीजिए लेकिन जो हमने स्वयं कुछ प्रचंद पाप किये हैं अगर किवल हमें ही पता है यह सारे पाप अपने रुधे की अंधक कोट्रे में छिपा कर रखने चाहिए अच्छे बाते ही समाज को बताने चाहिए और बुरी बाते है जो किवल हमारे तक सीमित है वह हमारे तक ही सीमित रुधने चाहिए यह बताने का प्रयास चार सो साल गोस्वामी तुष्दाजी ने अपनी मिने पत्री कामी किया था और ही बात आज अपनी जीवनी के माध्यम से पंडे बेचन शर्मा कुगर आपके समने प्रस्तुत करते हैं और क्रोध नहीं करना चाहिए क्रोध पाप का ही मुल है चाहिए कोई भी क्रोध करे पती बतनी मा बेटा बाबा या बेटी कोई भी यह क्रोध ठीक नहीं है क्रोध का असर जीवन पर हमेशा बुरा ही होता है और वह जीवन को नश्ट ही करता है यह जाते जाते इस जीवनी कि अंत में अपनी परिश्रमी मा का चतरन किया है. और उनकी मा कितनी भूली-भाली थी, इसका ही चोटा सा प्रसंग्यां चतर किया है. उनकी मा अपनी बेटों को पैसे गिन्ने के लिए देती थी. शाड़े 4 आने, तो बेटे 6.4, शाड़े 16 आने गिनने के लिए दी थी तो बेटे वह मा को कहते कि सही है ठीक है दुसरा बेटा भी उसी प्रकार करता पंधरा आने देने की बाद भी 16 आने ही आने ही है ऐसा कहता इस प्रकार वह भूली थी अपने बेटों पर विश्वास रखने वाली थी और वह परिश्रमी करती रहती थी दिवाली की दिन दसरे की दिन अकेली अपने कच्चे मिटी के घर को बड़े लंबे चोड़े कच्चे मिटी के घर को यहां उन्हें ने किश्वद इस्तिमाल के हैं दरिदरी घर को अकेली पोत्ती फटे पुराने कपडों से कत्री सी लेती थी कत्री याने ग पंके तो खासे बनाती एसे संभारों में गेत गाती सबहाइए घर में भुणी भांग नहीं कुछ की खाने και लिए नहीं होता और बुनी भांग भी नहीं होती पीस थी और अपने बच्चों को भग खिला थी तब यह बेचन जी छोटे थे चार साल के थे वह नाशने लगते तो मा कहती पेट में पड़ा चारा तो नाशने लगा बेचारा अर्थत अपने परिवार की सारी जिम्मेदारी अपने पिताजी के बाद मा ने उठा ली थी और अपनी परिवार की जो दैनी अवस्ता है वो दैनी अवस्ता पांड़े बेचन शर्मा उग्रजी ने अपनी इस जीवनी के अंश में व्यक्त किया है वो अपनी मा को माता या माईना कहकर आई कहकर इसलिए पुकारते ही क्योंकि आई में रुधे की अंतरगत भावना समाविष्ट है कारण उनकी आई ऐसी भली ही भोली भाली है क्रोधी है लेकिन वह परिश्रमी है वह परिश्रम करके अपने परिवार का जीवन यापन करने वाली उनकी माई है दयनिय अवस्ता में भी खुश रहने वाली है वो कभी भी उसने अपने बच्चों के लिए जो कुछ करना है वो सब कुछ उसने करने का प्रयास किया है किसी लिए पांडे या बेचन शर्मा उग्रजी के लिए उनकी मा धरती और धान की तरह समुरक्षक है और जिविका भी है इस प्रकार इस दुसरे अंश में हमने पांडे बेचन शर्मा जी ने निमा की भावना को किस प्रकार चित्रित गिया है यह देखा यहां हमारा धरती और धान ये जिवनी का अंश समाप्त होता है आपने ध्यान से सुना इससे लिए धन्यवाद